एक पुरानी कहाणी है, जरू सुनाता हूँ, कहाणी बहुत संदार है तो आप लोग सुनिएगा अच्छा से, एक कवह करंग जाणते हैं कैसा होता है के वगरंग काला होता है, ओर क्या बता दिया आपने, मेरी थे नहीं बता था कि को व्हा करंग काला होता है मैं तो लाल जानता था तरहां आपको गुरुव मैं उससे असपर्सकरना चाहता हूं अब फेर ठोड़ीये जानते उसको हूँ और कोपो प्रोलम ये था कि मैं काला हूं काला कोई रंग होता ह be क्या किया था मैंने भगवान मुझे काला बनाया क्या मेरे गल्टी थी यार कि मुझे भगवान ने काला बनाया तहीं था कवा का प्रोब्लम अरे काला होने के कारण इतना दुखी था भाया बेचारा कि वह रोने लगा यार रोने लगा कि हे प्रभू मुझे आपने काला क्यों बनाया जहां जाता हूँ लोग जहां जाता हूँ कांकों करता हूँ लोग धिला मारकर मुझे उरा देते हैं क्या भगवान क्या मैंने गल्ति की थीक मुझे काला बनाया और वह ऐसा बोल बोल कर बोल बोल कर रोने लगा तब ही वहां से एक महर्षी स्वामी तपस्वी गुजरते हैं और उनके माठ्धे पर एक पानी का बुंद टपकता है तो बोल देंके रिभाई पानी का ऐसा है जब वह उपर देखते हैं तो देखते हैं के कववा उपर बैठा हुआ है और वह रो रहा है प्रभा बोलता है कि तुम्हारी प्रोलम क्या है तुम क्यों रो रहे हो कुवा बोलता है कि जिन्गी है कोई साला लोग ने मुझे काला बनाया है जहां जाता हूं लोग मुझे भगा देते हैं जहां जाता हूं बैठता हूं कहां को करता हूं लोग मुझे ढेले से मार कर भ हन्स बनना चाहूंगा प्रभू क्रीपा होगी यहाश हन्स बना देंगे प्रभू दें घृट एक सर्थ है कुण मुझे क्यूं को तयार है है कि मैं आपकी 血 wh Griff MICHAEL को तicarate प्रभु जी बोले, स्वामे जी बोले, कि जाओ, तुम उस हंस से मिलकर आओ, क्या वह अपनी जिन्दगी से संटूस्त है, खुष है? क्या बोला कि जो आई या प्रभु, मैं अभी जाता हूँ, प्रकवा कोई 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 करता करता हंस के पास पहुँच गया, हंस ब तुम्हारे वीडियो बनाते हैं यार उपने फोन में देखते हैं किया यार जिंगी है तुम्हारी कितनी मस्त तुम्हारी जिंगी है यार मैं भी तुम्हारे जैसे बनना चाहता तुम तुम्हारे बहुत खूस रहते होगे ना हनस बोला किसने कहा कि मैं खूस हूं कौन कहा कि मैं खुष रहाता हूं को वाने बोला कि अरे भाई तुम्हारी क्या प्रोडम हो गई तुम आखर क्यों नहीं खुष ओ तुम्हारस्टि जी के पास पूछते हैं दोनों अपने प्रोडम बताते हैं तुम्हारस्टि जी ने हंस से पुछते हैं कि बता तुम क्या बनना चाहोगे यदि मैं तुछे बना दू हंस बना दू है करे बाबा भुट रहेम होगी अपकी यदि आप मुझे पैरल सभनाड़ तोता बनाद़ बाबा वसित्री चोटी बात यहमंते तोता Buna देता हूं एकने एक सठ ay mm माझे एक सठfight jemand कि एक सठथ है हमारी कि पॉला कि क्योंही बाबा मैं अपकी सारे सठत मानने मों उत्यार उन्हें बाबा ने बोला कि जाओ तुम दोनों उस तोते से मिलकर आओ, क्या वो अपने जिन्दगी से संटूष्ट है, वो दोनों भाईया तोते की खोच में निकल जाते हैं, जंगल के चार पांच राउंड लगाते हैं, फर फिर भी तोता नहीं दिखती, आखिर कर मेनद करने के बा मैं यार स्वेत हूँ यार उजला हूँ, में उको मरने के बाद लोग उज़ करते हैं, दोनों तोते को बोलते हैं, कि भाई तुम्हारी क्या मस्त जिन्दगे हैं, लोग तुझे पालते हैं, अपने घर में रखते हैं, खाना खिलाते हैं, कोई-कोई तो यार तुझे क्या जिन्दगी है साला तुम्हारी यार, ओहो भगवान करे मुझे तोता बनाया होता, मैं कितना खूस होता, तुम तोते, तुम तो यार बहुत खूस रहते होगे, तोता बोला, कौन कहा, कि मैं खूस रहता हूँ, I'm not happy, मैं भी खूस नहीं हूँ, भाई या कुवा और हन से चौक जाते है, करे यार, इसे काल जो किस्मिस पिष्टा बदान खाने को मिलता है, या फिर भी खूस नहीं यार, आखिर तुम खूस क्यों नहीं हो, तोता बोलता है, ये कुई रंग है साला, हरा, तुम लोग जंगल के चार चक्कर लगा लिए, फिर भी मैं नहीं तुम्हारी क्या प्रोलम है, तोता बलता है, कि प्रभू मुझे आप पिकॉक बना दो प्रभू, मोर बना दो, हरसी बोलते हैं, बस इतनी छोटी बात, जा मैं तुझे मोर बनाया, लेकिन एक सर्थ है हमारी, जा तु उस मोर से मिलकर रहा, क्या मोर अपनी जिन्दगी से ख तुम्हारी लोग तस्वीर खिचते हैं, तुम्हारी बारिस में पंक, जो तुम फला कर नाजते हो, उससे देखने के लिए लोग घंटो घंटो तक वेट करते हैं, जिन्दगी है रे साला तुम्हारी, तुम तु यार बहुत खुस रहते होगे, लेकिन पिकॉक बोलता है, मोर बोलता है कि कौन बोला रहे तुमको, मैं भी खुस नहीं हूँ, मोर बोलता है कि तुम लोगों को कुछ आवाज सुनाई दे रही है, लोग ध्यान से सुनते हैं, कुछ देर सुनने के बाद लोगों को आवाज सुनाई देती है, ठक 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 का, वो एक्च्छली में आव और देखा तुमने यह हम लोगों के पंख को उखार के मार्केट में बेशते हैं लोग उसे खरीद कर अपने घर में लगाते हैं यह कोई जिन्दगी है साला जिसके कोई मरने की ग्रांटी नहीं कम मर जाए और हमारी पंखों का यूज लोग अपने घरों को सजाने में करते है कि तुमों तो लोग यार तो खस्ताबी सीवह कि तुम्हें करते हैं तुम्हों को रहा नहीं जाता वह बोलता है यार तिनों तो ठीट ठाक लेवल पर हैं बट मैं, मैं क्या यार मेरोको लोग नाखाना देते है न मुझे कोई National Wor- e sught को स्वेध का प्रतिक है सचाईं का, अथिमौर को देख लो पिप्र कौःक को देख लो जो क्या है नेस्नल वर्ड है, सुगा को दोखिवलोग जीसे लोग पालते हैं, अपने घर में देते हैं, खिलाते पलाते हैं लेकिन मैं, मैं सबसे बदनसीब हूँ कह war रोने लगा, मैं तो यार सबसे बदनसीब हूँ यार मैं कुदा रोने लगता यार पिकॉक बोलता है क्यूं वे कौवे क्यूं क्यूं रो रहे हो तुम्हारे जिन्गी तो हम तीनु से मश्थे कुआ बोलता है अज एसा है Fact मज Cred एक कर और साले तुम इंसरी कॉण अब कववे के बाद सुनकर एतिनों मायूस हो जाते हैं तभी मोर बोलता है कि देख भाई कववे मैं तुम्हारा अखिर मजाक क्यों उराऊंगा भाई तुने चिकेन बिर्यानी सुनी है कववा बोलता है हाँ तुने मटन बिर्यानी सुनी है कववा बोलता है जी हाँ कभी तुने कववा बिर्यानी सुनी है कववा बलता है कि ना देख भाई कववे यही है तुम्हारी असल जिन्दगी हम सारे लोग के जिन्दगी पर क्या है मौत का टांडो है लेकिन तुम्हें कोई नहीं मारता तुम्हें कोई कुछ नहीं करता भले तुम्हें खाना प्रभू मैं जैसा हूँ वैसा सही हूँ स्वामेज यह बोलते हैं कि देख भाई अपनी लाइब से आप खुद प्यार करने लगो ना तो आपको कोई प्रोब्लम नहीं होगा लेकिन आप अपनी लाइब को प्रोलम की नजर से देखो तो आपके साथ प्रोबलम ही प्रोबलम है इसलिए भाई कभी दूसरे से ना इसलिए प्रोबर कर आप मत करो जो है मस्त है क्यूंग एक और बात बताता हूं मैं के और बहुत अक्कर है रेतरह में जब तक तो दो रहेंगे नहीं तब तक छोड़ें नहीं लाइक कमेंट करें संस्क्राइब करें बहिए मेरे को